जो थ्रेशोल्ड कैपिंग लिमिट जो भी है वो टूट जाती है, तो तुम अब अपने बिलीफ सिस्टम पे सवाल उठाना शुरू कर देते हो, तुम उसको क्वेश्चन करना शुरू कर देते हो। वो अपने में ही एक बहुत ड्रेडफुल, एंग्शियस, स्ट्रेसफुल और पेसिमिस्टिक स्टेट होता है। वो तकलीफ जो झेल जाए वो उससे पार निकल जाएगा नाहिलिस्टिक स्टेट से। किसी भी साइंटिफिक वैल्यू सिस्टम में भी नाहिलिस्टिक स्टेट आ सकता है, जिसके बारे में हम आगे और बात करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल हो सकता है अल्बर्ट आइंस्टाइन भी जनरल रिलेटिविटी ऑफ फील्ड इक्वेशंस इजाद करने से पहले एक नाहिलिस्टिक स्टेट के थ्रू गुजरे होंगे। अब पहले लेक्चर में हम लोगों ने nihilism के बारे में देखा था कि क्या है nihilism, क्या है बिलीफ सिस्टम, कैसे डिस्ट्रक्शन होता है बिलीफ सिस्टम का। आज के लेक्चर में हम लोग बात करने वाले हैं कि nihilism आती क्यों है, why nihilism, we'll go through why nihilism और हाइपोथेटिकलिटी ऑफ nihilism की, nihilism कितने हद तक हाइपोथेटिकल रेंज में है। ठीक है, सबसे पहले तो nihilism के बारे में हमने जो बात करी थी, nihilism को बहुत लोग पेसिमिज्म की तरफ ले जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा पेसिमिस्टिक स्कूल ऑफ थॉट, बहुत ही ज़्यादा पेसिमिस्टिक, ये वर्ड जिसको नहीं पता, पेसिमिस्टिक। और जो भी ये लेक्चर देख रहे हैं, पेसिमिस्टिक मैं बता दूं, पेसिमिस्टिक मतलब नेगेटिव, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मेलंकोलस जो होता है, नेगेटिव, डार्क, एक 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 फीलिंग, एक इमोशन, उसको बोलते हैं pessimism. Thought thought ideology, thought process, pessimism. Optimistic उसका उल्टा, जो कि पॉजिटिव थिंकिंग। जो भी ये लेक्चर है, कुछ लोगों ने कहा कि पिछला लेक्चर बहुत लंबा हो रहा था, तो मैं ये दरख्वास्त करूँगा, रिक्वेस्ट करूँगा कि आप उसको भैया 1.25 या 1.5 की स्पीड पे चला लें, नीचे बटन दबा के हो जाता है वो काम, क्योंकि मैं अपनी स्पीड ऑल्टर करूँगा तो गड़बड़ हो जाएगी। अब एक और अनाउंसमेंट देनी है, बाद में देंगे, थोड़ा सा देख लेते हैं nihilism. nihilism क्या होता है, बहुत हद तक बहुत बार ये होता है कि उसको लोग बहुत पेसिमिस्टिक मान लेते हैं, लेकिन वो पेसिमिज्म होता नहीं है। क्यों? क्योंकि उस पेसिमिज्म में एक ऑप्टिमिज्म छुपा है। Why? Because if you are pessimistic you are striving towards some kind of optimism, because when you are nihilistic you are trying to look at both the sides of the world. तुम दोनों देखते हो, तर्क वितर्क दोनों करते हो, प्रोज और कॉन्स लेते हो। आर्टिकल्स लिखे होंगे बचपन में, एसे वगैरह जो आते थे, this particular thing is a curse और बोन, ठीक है, agriculture reform in India is a curse और बोन, ठीक है, कर्स बोन, कर्स बोन, ठीक है, उसके बाद बून की शायद स्पेलिंग सही होगी। <clears throat> फिर तुम्हारा प्रो कॉन, प्रो कॉन्स। ऐसे ही nihilism दोनों चीज़ें आइडेंटिफाई करने की कोशिश करता है। पहली चीज़ जैसे इसमें लिखा है identifying a belief systems and questioning them until you find paradoxes and loops. जब तुम अपने किसी भी बिलीफ सिस्टम में जब तुम पैदा होते हो तो तुम्हारा एक बिलीफ सिस्टम बनाया जाता है, which is either you are a Muslim, a Hindu, a Christian, a Jew, a Buddhist, whatever school of thought your parents belong to, और जो लोग तुम्हें अब जो तुम्हारी अपब्रिंगिंग में हेल्प कर रहे हैं, अगर तुम्हारे पेरेंट्स नहीं भी हैं तो जो तुम्हारे गार्जियंस हैं वो हेल्प कर रहे हैं। तो एक बिलीफ सिस्टम में तुम अपब्रिंगिंग तुम्हारी होती है। अब क्या होता है, हमने पिछले लेक्चर में जाना था कि वो बिलीफ सिस्टम पे या तो तुम थ्रेशोल्ड कैपिंग लगा दो, कुछ लोग होते हैं जो थ्रेशोल्ड कैपिंग के बियॉन्ड मूव करने की कोशिश करते हैं, which is the advent of nihilism. अब जब तुम एक नाहिलिस्टिक स्टेट में आ जाते हो, when there is the advent of nihilism, nihilism का स्टेट जो थ्रेशोल्ड कैपिंग लिमिट जो भी है वो टूट जाती है, तो तुम अब अपने बिलीफ सिस्टम पे सवाल उठाना शुरू कर देते हो, तुम उसको क्वेश्चन करना शुरू कर देते हो। वो अपने में ही एक बहुत ड्रेडफुल, एंग्शियस, स्ट्रेसफुल और पेसिमिस्टिक स्टेट होता है। वो तकलीफ जो झेल जाए वो उससे पार निकल जाएगा नाहिलिस्टिक स्टेट से। हर किसी के लाइफ में एक नाहिलिस्टिक स्टेट आता है, भले ही वो एक इंस्टेंटेनियस मोमेंट के लिए हो, लेकिन वो आता है। उसको तुम जैसे कोई धार्मिक बंदा, अब्राहमिक रिलीजन का बंदा क्वेश्चन करता है गॉड की एग्जिस्टेंस, तो वो एक नाहिलिस्टिक स्टेट आता है कि क्या होगा अगर मेरे सारे वैल्यू सिस्टम टूट के बिखर जाएंगे, सारे वैल्यू सिस्टम शैटर हो जाएंगे, क्या होगा जब कुछ ऐसा होगा, मैं तो टूट जाऊंगा, मैं तो खत्म हो जाऊंगा। तो तुम उसको जो रिलीजियस फॉलोइंग्स में प्रीचिंग्स होती है कि भाई अगर तुम्हारे अंदर गॉड के एग्जिस्टेंस को लेके कुछ भी सवाल उठे, अब्राहमिक रिलीजन ये कहते हैं, तो मतलब तुमको शैतान, सैटन, सेटन या जो भी है कोई इविल एंटिटी भटका रही है, वापस आओ, क्योंकि इसकी जो पनिशमेंट होती है वो बियॉन्ड इमेजिनरी होती है, बहुत गंदी पनिशमेंट होती है। तो तुम उस nihilistic state of questioning the value system setup by God, वो जो वो जो तुमने इंस्टेंटेनियस नाहिलिस्टिक स्टेट आता है उसको तुम भर देते हो किसी और चीज से, which is the religious books की टीचिंग्स। तो ये हो गया तुम्हारा moving beyond, advent of nihilism कैसे शुरू होता है, nihilism कैसे आता है और उसके बियॉन्ड तुम कैसे आ रहे हो। जब तुमको समझ में आता है एक बिलीफ सिस्टम पैराडॉक्सेस और लूप्स में घूम के खत्म हो जा रहा है, इस लूप में तो कोई तोड़ ही नहीं है। यहाँ से मैंने स्टार्ट किया उम्मीद में कि कहीं मैं रुकूंगा, बट नहीं, ये लूप तो घूम के बंद हो जा रहा है बार बार। ये तो एक रिकरिंग लूप है, ये तो इटर्नली रिकर करता रहेगा जब तक मैं इसके ऊपर सवाल उठाता रहूंगा, यहाँ पे कोई तोड़ नहीं है।
तो वहाँ तुम्हारी एक नाहिलिस्टिक स्टेट आती है जहाँ पे तुम्हारा वो बिलीफ सिस्टम शैटर हो जाता है। ऑल टुगेदर तुम इसको लेके डिसरिगार्ड कर देते हो कि ये लूप है, पैराडॉक्सिकल है, तो इसकी एग्जिस्टेंस फीजिबल ही नहीं है, इसका कोई स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट ही नहीं है जो कि रिलीजियस फॉलोइंग और रिलीजियस कल्ट्स क्लेम कर रहे हैं या जो भी वैल्यू सिस्टम क्लेम कर रहा है। अब मैं एक और चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूं, और वो ये है कि nihilism सिर्फ मतलब ये नहीं कि तुम रिलीजियस वैल्यू सिस्टम के अगेंस्ट हो, तुम किसी भी वैल्यू सिस्टम के अगेंस्ट हो, उसको तुम्हारा बिलीफ सिस्टम वही है लेकिन तुम उसके परे जाने की कोशिश कर रहे हो, वो हो गया तुम्हारा एक नाहिलिस्टिक स्टेट। बिकॉज जो भी वैल्यू सिस्टम है वो डिग्रेड हो रहा है, जो तुम्हारी कॉन्शियसनेस कह लो, थॉट आइडियोलॉजी प्रोसेस, तुम्हारे थिंकिंग कैपेबिलिटीज को जिसने बनाया था, एक स्ट्रक्चर दिया था, वो टूट जा रहा है। वो कहीं पे भी हो सकता है। किसी भी साइंटिफिक वैल्यू सिस्टम में भी नाहिलिस्टिक स्टेट आ सकता है, जिसके बारे में हम आगे और बात करेंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल हो सकता है अल्बर्ट आइंस्टाइन भी जनरल रिलेटिविटी और फील्ड इक्वेशंस इजाद करने से पहले एक नाहिलिस्टिक स्टेट के थ्रू गुजरे होंगे। अब और क्या है, और क्यों nihilism आता है, क्यों, वाई, इसके आगे तुम लगा दो क्यों भाई nihilism क्यों और क्यों आता है। और आता है कि तुम एक स्ट्रॉन्ग थिंकर हो, कोई भी इंसान एक स्ट्रॉन्ग थिंकर है कि इस लेवल पे you are able to rectify and identify कि वो क्या लूप्स हैं जिसको तुम ऑल टुगेदर डिसरिगार्ड करना चाहते हो, और ऐसे कितने लूप एग्जिस्ट करते हैं जिसको तुम ऑल टुगेदर डिसरिगार्ड कर सकते हो कि तुम्हारा वैल्यू सिस्टम एक नल वॉइड क्रिएट हो जाए उस वैल्यू सिस्टम में। तो एक स्ट्रॉन्ग थिंकर की बहुत बड़ी पहचान होती है जिसमें उस स्ट्रॉन्ग थिंकर की कोई बाइनरी यूटोपियन ड्रीम नहीं होती। Binary utopian dream, utopia, utopia क्या होता है कि सब कुछ परफेक्ट होगा, equal rights, equal opportunities, happiness, fruitfulness, सब कुछ साथ चल रहा है, उसको बोलते हैं यूटोपिया। तो हर सोसाइटी की, हर रिलीजियस कम्युनिटी की, हर पॉलिटिकल कम्युनिटी की यूटोपियन ड्रीम होती है कि या तो फुल हमारी पार्टी होगी, फुल हमारा रिलीजन होगा, या जो भी, वो उनके लिए यूटोपिया है, भले ही किसी और बंदे के लिए वो यूटोपिया ना हो। तो इसको बोलते हैं बाइनरी यूटोपियन ड्रीम। जो नाहिलिस्टिक पर्सन होता है, नाहिलिस्टिक इंसान होता है, वो वर्ल्ड को डिस्ट्रक्टिव टेंडेंसी से भी देखता है कि भाई अगर हम उस यूटोपिया को डिस्टोपिया की नजरियों से देखें, यूटोपिया का उल्टा डिस्टोपिया, ये जो मैं चीजें बता रहा हूँ ये हमेशा याद रखना, एंटोनिम, सिनोनिम, ये सब एक्रोनिम्स, ये सब हेल्प करते हैं आगे कहीं भी भी। तो वो एक डिस्टोपियन विजन से देखते हैं कि भाई क्या पता सब कुछ अच्छा ना हो, क्या पता सब कुछ बेकार हो। जैसे फ्रेडरिक नीचा ने ये ये प्रिडिक्ट किया था कि गॉड खत्म हो जाएगा, उससे जो value system, surmounting value system है वो खत्म हो जाएगा, तो दुनिया का क्या होगा, what will happen to this world and the people living in this world, the societies living in this world, वो सोसाइटी सोसाइटी रहेगी या कुछ और हो जाएगी। ये नीचा का प्रिडिक्शन था।
तो तुम एक नेगेटिव टेंडेंसी को भी देख रहे हो, so you are witnessing two facets of the same coin. तुम सिक्के के एक पहलू को नहीं देख रहे हो, तुम सिक्कों के दोनों पहलू को देख रहे हो if you are in a very nihilistic state, which I believe is a good thing in itself. अपने में वो अच्छी चीज है। अब आते हैं हाइपोथेटिकलिटी ऑफ nihilism की nihilism कितना हाइपोथेटिकल है, कितना हवा में, हाइपोथेटिक हाइपोथेटिकल मतलब कितना हवा में है <coughs> और कितना जमीन पे। बेसिकली nihilism देखा जाए तो व्हाट इफ में रूटेड है। व्हाट इफ, क्या होगा अगर, क्या होगा अगर एक वैल्यू सिस्टम हट जाए, क्या होगा अगर रिलीजन जो तुम्हारे अभी के रिलीजन्स है, religion is something which can not be eliminated, क्योंकि तुम कुछ रिलीजन्स एलिमिनेट करोगे तो अलग स्कूल ऑफ थॉट थॉट आ जाएंगे जो इन द नियर फ्यूचर अपने में रिलीजन बन जाएंगे स्कूल ऑफ थॉट। जब कोई भी फिलोसफी फोर्स करी जाती है, it becomes a religion. Whenever a philosophy is force, force philosophy is religion. इसको याद रखना। Force philosophy is equals religion. तो क्या होगा अगर ये खत्म हो जाए रिलीजन? तो एक हाइपोथेटिकल स्कूल ऑफ थॉट चल रहा है nihilism, जो कि एक मैक्रो स्केल पे, बहुत बड़े स्केल पे हाइपोथेटिकल है, लेकिन इंडिविजुअल स्केल पे वो तुमको एंग्जाइटी भी दे रहा है, फिजिकल सिम्टम्स भी दे रहा है, तुमको रात में नींद नहीं आती, तुमको ऐसा लगता है तुम तुम्हारा क्या होगा, तुम्हारा एग्जिस्टेंस क्यों है यहाँ पे। बट स्टिल इन अ जब उन सब चीज़ों को जोड़ दो तो तुमको लगेगा ये सब जुड़ के अपने में एक स्कूल ऑफ थॉट बन रहा है, अपने में एक यूनिवर्स बन रहा है, मेरे जैसे और सोचने वाले थिंकिंग थिंग्स हैं वो जुड़ के एक बड़ा जुट बना रहे हैं। तो ये nihilism उस बड़े स्केल पे कहीं ना कहीं हाइपोथेटिकल हो सकता है। जैसे कि Nietzsche's God is dead, God is dead Nietzsche की यूनिवर्स तक वो सीमित था। बहुत लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करते, बहुत लोग करते हैं। जो एक्सेप्ट करते हैं वो आगे बढ़ रहे हैं कि भाई गॉड मर गया, value system has gone uprooted, खत्म हो चुका है, अब कैसे हम नया वैल्यू सिस्टम बनाएंगे। और उसके ना होने से जो जो क्रैशिंग ऑफ वैल्यूज होगा, जो वैल्यूज टूट के जमीन पे गिर जाएंगी, उसको हम कैसे खड़ा करेंगे, वो जो नाइलिस्टिक डिस्ट्रक्शन है हर तरफ, कैसे खड़ा करेंगे। ऐसे ही हो सकता है एल्बर्ट आइंस्टाइन के जो थॉट एक्सपेरिमेंट्स हैं <coughs> वो भी नाइलिस्टिक हो सकते हैं। फिजिक्स की कम्युनिटी जो होती है या आ, जो भी एनालिटिकल साइंसेस की कम्युनिटी जो होती है, उसमें तुम एक चीज़ ऑब्जर्व करना या आप देखोगे कि उनकी वैल्यूज ही फिजिकल फिजिक्स डिफाइन करता है। उनके लोग जो लोग होते हैं वैसे ही अपने अपना जो पूरे दिन का रूटीन होता है वैसे ही सेट करते हैं, पूरे दिन उसी तरीके से ऑपरेट करते हैं। तो एल्बर्ट आइंस्टाइन के टाइम पे न्यूटन के जो नियम थे बहुत ज़्यादा उनको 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 एक इंस्पिरेशन माना जाता था और न्यूटन को भगवान माना जाता था 1900 अर्ली नाइनटीन और अर्ली ट्वेंटी सेंचुरी में, अभी भी माना जाता है। बट यहाँ आए एल्बर्ट आइंस्टाइन जिन्होंने बोला कि भाई मैं देता हूँ जनरल रिलेटिविटी जो उसको चैलेंज कर सकती है। अब यहाँ पे तुम एक value system which is pre defined by Newton, जिसको भगवान मान रहे हैं सब लोग, तुमने उसको चैलेंज कर दिया। तो कहीं ना कहीं जो फील्ड इक्वेशंस हैं, जो जो स्पेशल रिलेटिविटी और जनरल रिलेटिविटी का जो स्पेशल केस है स्पेशल रिलेटिविटी, वो भी कहीं ना कहीं नाइलिस्टिक थॉट आइडियोलॉजीज है जो एल्बर्ट आइंस्टाइन अपने थॉट एक्सपेरिमेंट्स के लिए फेमस है। तो तुम कह सकते हो कि वो भी एक नाइलिस्टिक स्टेट है, but in a different value system, in a कह लो पैरेलल यूनिवर्स ऑल टुगेदर। ठीक है, वो एग्जिस्टेंस पे सवाल कहीं ना कहीं उठा रहे हैं। क्यों? क्योंकि तुम न्यूटन के जो फिजिकल लॉज के नियम है उनके ऊपर सवाल उठा के कह रहे हो नहीं भाई स्पेस टाइम कर्वेचर होता है, हम ग्रेविटी की वजह से नीचे नहीं खींच रहे हैं, मास की वजह से जो तुम्हारा तुम्हारा जो कर्टन है स्पेस का उसमें, या जो चादर है स्पेस की उसमें कर्व्स आ रहे हैं। तो ये हो गया तुम्हारा वाई nihilism और हाइपोथेटिकलिटीज ऑफ नाहिलिस्टिक स्टेट्स या हाइपोथेटिकलिटी ऑफ nihilism. आगे इसको कंटिन्यू करेंगे इस लेक्चर को ज़रूर। और जल्दी से एक अनाउंसमेंट, एक कोर्स आने वाला है मेरा, बहुत interesting course, introduction to philosophy, और भी आगे आएगा। It will be a paid course, लेकिन it will be below one thousand rupees, जो मैं अभी बता देता हूँ वेरी ओपनली। तो जिसको प्री रजिस्टर करना है, नो पैसा कुछ नहीं लगेगा उसमें, नीचे गूगल फॉर्म का लिंक है, अपना ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर वगैरह तुम डाल सकते हो, जिससे कि जब वो कोर्स रिलीज हो तुमको उसके बारे में नोटिफिकेशन आ जाए, पता लग जाए। सो यू कैन गो. और वो इंट्रोडक्शन टू फिलोसफी तगड़ा बाप कोर्स होगा, तो यू कैन गो देयर. इस लेक्चर को हम यहीं ख़त्म करते हैं। अब भैया तुम भी कट लो काम पे।